हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो पे। आज हम हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, कनिष्क अनुसरण करते थे, कनिष्क किस धर्म का अनुसरण करते थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म। कनिष्क कुषाण वंश के संस्थापक थे। बौद्ध धर्म की महायान शाखा का ये अनुसरण करते थे। जम्मू श्रीनगर की स्थापना कनिष्क के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में घर बने हुए होते थे। सिंधु घाटी की सभ्यता के घर किस चीज़ से बने होते थे? ईंट के बने होते थे। सिंधु घाटी सभ्यता का आ, समय है तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। इसकी प्रमुख स्थल कौन कौन से थे? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, राखीगढ़ी और लोथल इसमें एक बंदरगाह था। आगे हम इसका क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह था, यही लोथल इसका आंसर हो जाएगा। लोथल वर्तमान में कहाँ स्थित है? गुजरात में। और इसमें हम देखते हैं हड़प्पा। हड़प्पा जो था एक प्रमुख शहर था सिंधु घाटी सभ्यता का। कालीबंगा से जुते हुए खेत मिले हैं। कालीबंगा वर्तमान में राजस्थान में है। मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार प्राप्त हुए हैं जो वर्तमान में पाकिस्तान में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, शिवाजी के राज्याभिषेक के समय इनमें से कौन जीवित नहीं थे? दादाजी कोंडदेव इसका सही आंसर है, क्योंकि इनका जो राज्याभिषेक हुआ था वो 16 जून 1674 को हुआ था। और किसके द्वारा हुआ था? इसका आंसर होगा गंगा भट्ट। मतलब शिवाजी का राज्याभिषेक गंगा भट्ट के द्वारा हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। भारतीय क्रांति की जननी के रूप में किसे जाना जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा मैडम भीकाजी कामा। इन्हें भारतीय क्रांति की जननी के रूप में माना जाता है। इन्होंने सर्वप्रथम तिरंगा झंडा फहराया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि किसके दौरान मिली थी? इनमें से किस के दौरान ये उपाधि दी गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा होम रूल आंदोलन। होम रूल आंदोलन 1916 में चलाया गया था।
बाल गंगाधर तिलक द्वारा 28 अप्रैल 1916 को पूना में होम रूल की स्थापना की गई थी। इसके अध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा और इसके सचिव केलकर थे। इसका जो प्रभाव क्षेत्र कौन कौन सा था? महाराष्ट्र, कर्नाटक, बरार और मध्य प्रांत। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहत्तर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह में हुई थी, जिसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। और ये जो अधिवेशन है, ये बम्बई के ग्वालियर टैंक में स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किसे काकोरी षड्यंत्र केस में फांसी की सजा नहीं दी गई थी? भगत सिंह जो है, इन्हें काकोरी कांड की सजा नहीं दी गई थी। इन्हें क्या है, उन्हें लाहौर षड्यंत्र केस की सजा दी गई थी भगत सिंह को। बाकी अशफाकुल्ला खां, रोशन सिंह, राजेंद्र लाहिड़ी को काकोरी षड्यंत्र जो कि 1925 में हुआ था, उसके लिए सजा दी गई थी फांसी की। भगत सिंह को 23 मार्च 1931 को लाहौर षड्यंत्र केस के तहत फांसी दी गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? इसका सही आंसर है ज्योतिबा फुले। इसकी स्थापना 1873 में की गई थी। इसका उद्देश्य था शूद्र और अस्पृश्य जाति के लोगों को मुक्त करना। अगला क्वेश्चन है हमारा, 19वीं शताब्दी में सामाजिक धार्मिक सुधारों का एक प्रमुख कारण था पश्चिमी शिक्षा तथा जागरूकता। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से दिल्ली के किस सुल्तान ने खराज वसूल करने के लिए मध्य का रास्ता अपने अपनाने की नीति की वकालत की थी? इसका सही आंसर है गयासुद्दीन तुगलक। ऐसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है, खराज वसूल करने का किसने शुरुआत की थी? इसका सही आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, जूनागढ़ अभिलेख किस शासक ने जारी करवाया था? इसका सही आंसर है राजा रुद्रमन। ये जो संस्कृत भाषा का पहला अभिलेख था जूनागढ़ अभिलेख, जो कि गुजरात में स्थित है। Thank you guys for watching this video. यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.